जैसे एक सूक्ष्म छेद पूरी नैया को डुबो सकता है, वैसे ही एक गलत आदत इंसान को गुलाम बनाकर असफलता में डुबो सकती है। इसलिए समय रहते ही हमें अपनी आदतों पर नए तरीके से काम करना चाहिए, क्योंकि आदतें ही हैं जो सबका सफल भविष्य निर्धारित करती हैं। आइए SIRSHREE द्वारा संक्षेप में समझते हैं कि आदतें क्या हैं और इन पर कैसे कार्य किया जाए।
एक इंसान जो मशीन पर काम करता था, मशीन में उसकी दो उंगलियाँ कट गई, दो उंगलियाँ कट गई। मित्र मिलने के लिए आया और कहा कि कैसे हो गया ये? लोग आते ना पूछने के लिए, ये कैसे हो गया? तो कहता है वो जो मेरे साथ हेल्पर था, हेल्पर था साहब, उसकी गलती है। तो उस उनके मित्र कहते अरे बहुत बुरा हुआ, ये तो अच्छा हुआ कि तुम्हारे लेफ्ट हैंड की दो उंगलियाँ कट गई, ये तो लेफ्ट हैंड की कट गई, राइट हैंड तुम्हारा बच गया, ये तो अच्छा हुआ। तो कहता है ये भी नहीं होता था, मेरा तो राइट हैंड ही जा रहा था, मैंने निकाल के लेफ्ट डाल दिया, इसमें भी मैंने दिमाग चलाया, इसमें भी मैंने दिमाग चलाया। मदहोशी, बेहोशी, दोष में मदहोश, ये पर्सन कभी सीखने को तैयार नहीं है। ऐसी बात के लिए भी दोष कोई और रखता है। अपना हाथ निकाल के दूसरा डाल रहा है। कहाँ था होश, कहाँ थी अवेयरनेस, कहाँ थी जागृति? तो ये है दोष में मदहोश, दोष में मदहोश, यानी मेरे साथ जो भी हो रहा है गलत, उसका कारण कोई और है। कोई भी काम नहीं कर पाए तो इसने टाइम पर नहीं दिया, इसने टाइम पर फोन नहीं किया, इसने बोला था मैं आऊँगा, आया ही नहीं, इसने खाना जला दिया, इसने ऐसा कर दिया, ये फाइल लेकर नहीं आया।
तो इसकी प्रैक्टिस बचपन से हो गई है, बचपन से प्रैक्टिस। कुछ नहीं हुआ तो आसपास में देख लिया कौन इसका कारण बनेगा, यानी किस पर दोष लगा सकते हैं। ये अज्ञान की मदहोशी है। पर्सन समझना ही नहीं चाहता कि वो होश में न होने की वजह से उस कार्य को पूरा नहीं कर पाया। वो कारण देता है, कई बार लोग मान लेते हैं उस कारण को, इसलिए ये आदत बढ़ते बढ़ते बड़े होने तक बरकरार रही। ये दोष में मदहोश होने वाली बात है। जो कंटिन्यूस देखोगे, अंदर सोच भी रहे हैं ना, ये पर्सन की वजह से मैं दुखी हूं, इस पर्सन, ये बॉस, ये सास, ये बहू, ये पड़ोसी, ये कर्मचारी, सिर्फ ये सुधर जाए और लगता है इनके मरने के बाद ही कुछ होगा, उसके पहले लगता नहीं है कि कोई अच्छी बातें होंगी मेरे जीवन में। ये लोग बदलने चाहिए बस। और इस इंतजार में कोई जीवन काट दे, कैसी मदहोशी है। मदहोश का अर्थ ही समझ में आ रहा है ना, मदहोशी में पर्सन पूरा जी लिया, अज्ञान में जी लिया। अमीर होते हुए भी भीख माँगता रहा और अंत में मालूम पड़ा कि जिस बक्से पर वो बैठता था उसी के अंदर दौलत थी, और मांग मांग कर पूरा जीवन भिखारी की तरह जिया, गिड़गिड़ाकर। ये है मदहोशी। आप जीवन में जो कर रहे हो उसकी व्यर्थता को पहचान पा रहे हो कि नहीं? सभी बातें व्यर्थ नहीं कर रहे हो, कुछ बातें हैं जो व्यर्थ हैं, सिर्फ अपने आप को ईमानदारी से बताते नहीं हो, या फिर बताने से डरते हो, या फिर उस बात का होश ही नहीं आया अभी तक। तो स्वयं को बताओ, पहले होश लाओ, दर्शन करो कि मैं ये जो कर रहा हूं, ये करते रहा तो क्या होने वाला है, और उसको स्टॉप किया तो क्या होने वाला है, और अब तक मैंने ये जो किया था अगर नहीं किया होता था तो क्या हुआ होता था, खो खो कर क्या खोया होता था, और मैं जो ये करते बैठा हूं पा पा कर क्या पाऊंगा।
ये सवाल पूछकर, अभी इनको भी एग्जाम्पल से समझो ताकि आपको टॉपिक बहुत गहराई तक समझ में आ जाए। एक पर्सन पूरी अखबार पढ़ लेता है, खाली उसको एंड में एक सवाल पूछना है, ये आज मैंने अखबार नहीं पढ़ी होती थी तो क्या फ़र्क पड़ा होता था, ये नहीं पढ़ी होती थी तो क्या फ़र्क पड़ा होता था। जैसे कोई क्रिकेट मैच देख रहा है, पूरा दिन बैठा था टीवी के आगे, क्रिकेट मैच देखा, एंड में क्या सवाल पूछना है, अगर मैंने ये क्रिकेट मैच नहीं देखी होती थी तो मेरे जीवन पर क्या फ़र्क पड़ा होता था। समझो देखी नहीं ये, क्या चेंज आया, क्या फ़र्क पड़ा। तो जब आप ये सवाल पूछोगे तो रूपांतरण की संभावना है। जो व्यर्थ है ना, खुद ब खुद समाप्त होते जाएगा। जो व्यर्थ है बस एक हैबिट की वजह से करते जा रहे, इतने सालों से हम क्रिकेट मैच देखते आ रहे हैं, क्या हो रहा है, आगे भी देखते रहेंगे, क्या होने वाला है। इसी की जगह पर अगर हम ग्राउंड पर जाकर क्रिकेट खेलते तो क्या फर्क पड़ने वाला है। इसी की जगह पर अगर ध्यान करते हैं तो क्या फर्क पड़ने वाला है। मगर पर्सन मैकेनिकल हो चुका है। जब जब वो बैठा टीवी के आगे, उसने ध्यान किया होता था उतना ही समय, लोगों को एंड भी नहीं मालूम, मगर किसी ने सवाल नहीं पूछा कि ये मैंने सीरियल नहीं देखी होती थी तो क्या फर्क पड़ा होता था, और इसी की जगह पर ये किया होता था तो क्या हुआ होता था। ये अभी जो हो गया हो गया, रोते नहीं रहना है, पछताते नहीं रहना है। अभी जो हम कर रहे हैं, इन दिनों कौन सा सीरियल देख रहे हो, सभी बंद करो ये नहीं कह रहे, मगर एक, एक पर तो काम करो, एक पर तो काम, वही समय का उपयोग मैं कैसे करूँगा, कैसे करूँगी, उस पर जाओ। इसलिए होश में मदहोश होना जो है ना, वो मदहोश ही अलग है, उसमें मदहोश रहो। होश में क्यों? होश में आप हर चीज देख रहे हो, आपको स्माइल ही आएगी, क्यों होश में देख रहे हो क्या चल रहा है, मैं क्या कर रहा हूं। तो लोग इतने डूब जाते हैं खेलों में, दिन भर टीवी के आगे बैठे हुए हैं और वापस फिर आती है, फिर वापस आती है, वर्ल्ड कप फिर आएगा, फिर चलेगा, फिर होगा, फिर होगा, कहीं अंत ही नजर नहीं आता है। इंसान वही वही सब करते रहता है। यानी इस छोटी विजिट में करना क्या था? पृथ्वी की विजिट छोटी विजिट है, एक छोटी विजिट, इसमें क्या करना था ये याद ही नहीं आता।
क्या इसी में समय देना है? इस विजिट में इस समय का कैसे उपयोग करना है? जब ये बातें अवेयरनेस में आती, होश में आती है, तो इस समय का बेस्ट यूज किया जाए। आप भी चाहते हो कि आपको दिखे जो लोगों को नहीं दिख रहा है, क्योंकि होश की लेवल आने के बाद ही दिखता है, उसके पहले दिखता ही नहीं है। किसी का कोई कसूर नहीं है, मगर वो लेवल बढ़ाना, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी, उसकी प्यास, आज़ादी से प्रेम आप में जगना है। आज़ादी के प्रति प्रेम, सत्य की प्यास, ये प्यास बढ़ेगी तो आप आत्मदर्शन करोगे, व्यर्थता का दर्शन करोगे। जो भी न्यूज़ जानकारियां आप डालते जा रहे हो उसकी व्यर्थता देखो, ये मैंने नहीं डाला तो भी क्या फर्क पड़ेगा, क्या मैं प्राप्त कर रहा हूं इससे। ये इतना क्लियर दर्शन होना चाहिए। इस क्लियर दर्शन में कुछ बातें स्वयं ही समाप्त हो जाएंगी। आपको आश्चर्य होगा। अब आप वो समय कुछ ध्यान में, कुछ पठन में, सत्य के दर्शन में देने वाले हो, और इससे जो रूपांतरण की संभावना है उसको आप बल दे रहे हो। हर एक अपने हिसाब से डिसाइड करे कि कैसे मैं आत्मा दर्शन करूंगा, व्यर्थता का दर्शन करूंगा और होश में मदहोश होने वाला हूं। वो आनंद ही अलग है, वो तो पाकर ही समझ सकते हैं।
नई आदतों की सफल तकनीकें, मास्टर ऑफ गुड हैबिट, हैबिट बदलने का सरल ज्ञान। इस पुस्तक द्वारा आपको मिलने जा रहा है अच्छी आदतों से जो चाहें सो निर्माण करने का तरीका। इस पुस्तक में नई आदतें लगाने और अनचाही आदतें छुड़ाने पर मार्गदर्शन दिया गया है। साथ ही इस पुस्तक द्वारा आप जानेंगे ब्रेन रिवायरिंग के जरिए नई आदतें बनाने का तरीका क्या है, मनन द्वारा गलत आदतों की व्यर्थता कैसे पहचानें, छोटे-छोटे कदम उठाकर बड़ी आदतों पर प्रहार कैसे करें, कामयाब लोगों की आदतों को कैसे अपनाएं इत्यादि। इस पुस्तक को ऑनलाइन ऑर्डर करने के लिए हमारी वेबसाइट है www.gethappythoughts.org या हमें nine zero one one zero one three two one zero इस नंबर पर कांटेक्ट करें। धन्यवाद।